देट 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 दाली रामा के आशीरवात से आपको पुत्र प्राप्ठ हुआ है अजएन प्रजा को पुत्र फ्राप्ति में सहाईता कर रहे है सरन तो ये कैसे संभव हुए मन्तिवर गुरुवर जी क्या ये बालक आपको परगत के पेड़ के नीचे पपिता रखने से हुआ है नहीं महाराज भला पपिते से कहां पुत्र उत्पन हो सकता है गुरुवर जैसे आप पल भर में किसी को भस्म कर सकते हैं वैसे ही भल से पुत्र प्राप्त क्यों नहीं हो सकता है हो सकता है ना गुरुवर हाँ और हम आपके ही पुत्र छोट उचारिया है पिता स्री और हमारा नाम करन भी तो आप ही ने किया है हमने कब कि हुआ हाँ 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 वही रूप वही स्रिंगार इनकी तो भाव भंकी भाई भी मिलती है महाराज तथा चारे चुटा चारे नहीं नहीं महाराज यह समस्या बहुत विशाल है तूटी हो रही है महाराज यदि समय पर इसका निराकरण नहीं किया गया तो यह समस्या विक्रार रूपधारन करने की गुरुवर कैसे समस्या हो जाएगी महाराज समस्त विजे नगर में यह मिठ गुरु तताचारे को एक अंतर्यामी महाज्यानी को बर्गत के वरिक्ष के नीचे पपिताय रखने से पुत्र पड़ात हुआ है हाँ ये सत्य है और मैं इसका ब्रहाण हूँ जब यूर। ऑल्राज आप ही विजशार कीजिए जो समस्त वेदों का ज्यादा है जिसका नीचे ऊशिफिभु के भागवाण शिवा से नाता ने ऑचते हैं यை जी कहना चाह रहे हैंँ आप पंडित रामा कृ yelled हमाराज हमारी पत्नी वरुनमाला गंगु गहन की भक्त गंगु गैन्सने शही उन्हें वभपीता दिया और अपनी पत्नी का मन रखने के लिए हम ईंडु भ अव्जोफ है और उस पपीते की प्रभाव से आपको इस पुत्र रत्म की प्राप्ती हुई नहीं महाराज बाबा गंगो ग्यान आपके समख्ष उपस्तित होने की अनुमती चाहते हैं अच्छा बाबा स्वयम बढ़ा रहे हैं अवश्य अवश्य अनुमती है तो प्रणाम बाबा तो कहिए किस प्रियोजन से आपका यहां आना हुआ महराज महराज जब हम ध्यान मगन थे तो हमें ग्यात हुआ कि आपके दर्बार में कुछ ना कुछ अनुचित हो रहा है पस उसी के लिए हम यहाँ पर बस्ते दूरे हैं अच्छा, तो क्या अनुस्य थोड़ा है दरबार में बाबा? महराज, हम तो रमते जोगी हैं कल रमते रमते हम बर्गत के ब्रख्ष के समीप पहुँचे बही बर्गत का ब्रख्ष जहां पर हमारे भगतों की मनों कामना पूर्ण होती है अरे बाबा, गरंत हमत पढ़िये, कथा सारांश में बताईए अमस्य है, अमस्य है तो महराज, हुआ यहूँ कि कल रात्री जब हमें भूग लगी सारांश बताईए, बाबा सारांश फल खालिया प्ल खालिया बताईए ना लुख अव चुझ णत्धार ना ऊड़ततीे भोला फकीर बताईए है सारांश में तो महराज हो आएँ कि खहर में घर आपीता कई कि वहाँ पर जो पपीता रखा हुआ है वो हमने स्वेम वरुण मालता को दिया था और हम उसका बख्षन कर गए थे तिक है हाँ एकड़ महराज इस सिद्ध हो जाता है कि यह बालक हमारे पपीते से उत्पन नहीं हुआ यह थे। यह थे तुमने बाबा उस पपीते को खा गए तो तुम हमारे पपीते से उत्पन नहीं होई है महराज अगर हमारे दिये हुआ फलको कुछ हो जाये तो उसका परेढाम महीं मिलता तो पर यह चमत्कार कौनसे फलका है यह वता ही आप हम बताते हैं महाराज, हम बताते हैं. यह छोटा चमतकार हमारे पपीते से नहीं हुआ, यह अननास से उत्पन हुआ है. है? अन्य है, अब अननास से भी बालक पैदा होने लगे. जे महाराज, और यह अननास कोई आम अननास नहीं, विशेश अननास है. क्यों, बंडित? रामा, क्रिष्णा. रामा, कहीं यह तेरा पुत्र तो नहीं है? चुपकर. गुरुवर, यह आप कैसी बाते कर रहे हैं? भल से भी कभी कोई पुत्र प्राप्त होता है क्या? होते हैं, होते हैं, होते हैं, हमाराज. यह बालक उधारन है ना? होते होंगे, किन्तु अनानास से नहीं होते, नहीं होते, महाराज. पंडित रामकृष्णा. जी महाराज. आप तो इस प्रकार विचलित हो रहे हैं, जैसे बरगत के पेड़ के नीचे वो अनानास आपने रखा हूँ. पंडित रामकृष्णा, कुछ कहने का प्रयास कर रहे हैं? महाराज प्रसंता के कारण इनके मुख से शब्द नहीं निकल रहे हैं. हम आपको बताते हैं. आपने जो कहा एकदम सत्य कहा. जिस अनानास से ये बालत उत्पन हुआ है, वो अनानास पंडित रामाकृष्णा ने उस बरगत के वरक्ष के नीचे रखा था. गत्रात्री हमने स्वं अपने नित्रों से वो अनानास पंडित रामाकृष्णा के हाथों में देखा था. पंडित रामाकृष्णा. महाराज वो अम्मा और सार्दा के दबाव में आकर मैंने वो अनानास बरगत के विख्य नीचे रख दिया था. महराज इसे सिद्ध होता है कि यह छोट आचारे नहीं है अपी तुपंडित रामा किष्णा के अननास से पैयदा हुआ इनका पुत्र थोटू रामा है पीतासरी दूर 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 भुदूर दूर हमने अपरा लिजिए पीतासरी एप यह क्या है महराज यह सत्य नहीं है जो आपने बर्गत के विर्क्ष के नीचे बाबा गुंगु गहन का दिया अनाराज रखा था या नहीं रखा था रखा था पर तो बाबा आपके दिये हुए फल से उत्र उत्पन होते हैं या नहीं होते हैं अवश्य होते हैं हमारे प इसे अपना पुत्र स्विकार करके पित्र धरम राष्ट धरम और ब्रहमांड में इसे संबंदित जितने भी धरम है उनका पालन कीजी महराज, आप ही कुछ कही है ना, एक थल से भला पुत्र कैसे उत्पन्य हो सकता है अब इसमें हम क्या कह सकते हैं, पंडित रामकृष्णा आप ही ने कुछ समय पूर्व कहा था, कि ये संभाव है तो आपने बर्गत के विर्ख्ष के नीचे वो अनानास रखा और ये वालकृत्पन हुआ तो आप इसके लालन पालन का दायत्व पंडित रामकृष्णा आभिका हुआ इस शुटू रामा को आप विकार करें ऐसे एक अच्छे पिता की भाँती ऐक उजवल भविष्य एक अच्छा जीवन दे यह हमारी इच्छ भी है और हमारा आदेष भी पिताष्री, मनें, वालाख! वैंदा! पिताष्री हमाने श्रीकार कर लीचे, पिताष्री. रामाव? मुझे पता हैं तुम क्या कहने वाला है, बंदु? क्या? मर गये! पिताष्री! यदी रामा ने बर्गत के वरिक्ष के नीचे वो फल रखा होता तो आज इस पाल्ले में नन्हा मुन्हा हाथ पेर फेकर किलकार्या माजा होता यह लो अम्मा तुम्हारे पाल्ले में जूला जूलने के लिए आ गया यह कौन है तुम्हारे कारणी तो यह यहा है तुम्हें जो बर्गत के व्रिक्ष के नीचे रखने के लिए अनानाज दिया था ना यह उसी से उत्पन तुम्हारा पुत्र और अम्मा का पौत्र है छोटु रामा तुम्हारे उस बाबा रे क्या नामे उनका दंदू देहन तुपकर गंगु गहन यह उनके आशिरवात का प्रतिफल है जार्दा तुम्हारा पुत्र छोटु रामा पलंतो यह चोटा का है यह तो बला और यह तो आयू में मुझ्के भी ज्यादा बला लगता है एना पर अब क्या कर सकते गुंडपे जो है तो यही है जबाल वालत तो नन्हा मुन्हा इतना सा होना चाहिए यह तो इतना बड़ा है हाँ मुझे भी यही प्रतिफ होता है मैं एक कार्य करता हूँ इसे वापस छोड़ कर आता हूँ हाँ चल्ड़ मा मा पूत्र वो कहते है ना भागते भूत की लंगोट ही सही रुक जाए छोटू तू बड़ा ही सही परन्तु तू बर्गत के व्रिक्ष से उत्पन हुआ है तू ने संदे मेरा ही पौत्र है और शार्दा का पूत्र आप सकते कह रहे हैं दादी अम्मा निकाल रही थी परन्तो अब तो नहीं निकाल दे ना यह कौन है मैं तेला काका हूँ लामा का मितल गुंदप्पा यह तुमारे हाथ में क्या आए यह धंती है दूमय तू दे नहीं दूमय दोना दोना मुझे कहल ना दोना दोना मुझे कहलना है रदा काका दोना दोना अब काका दो बोल दिया, देना ही पलेगा, ये ले, पूत्लु. पूत्लु? हाँ, पूलुतु ना? ये तिष्कल लिए है? हाँ, ये तुम्हारे लिए है. पुरूं, तु अम्तोईस में जाई नहीं पारे? निकल, निकल वहां से, तु प्रयासी क्यों कर रहा है, पालना तूट जाएगा, हच! दादी, अम्मा, पिछासी को रोके रहा हर प्रसंग में टोका ठाकी करते है. क्ये लीजे, महाराज? ये क्या है? ये तो अनार के भांती प्रतित हो रहा है. महाराज, ये अनार ही है. अनार? आज आप फल लाई है, कोई विशेश वियंजन नहीं बनाया आपने हमारे लिए. महाराज, ये खाने के लिए नहीं है. ये दो परगत के व्रिक्ष के नीचे रखने के लिए है. अनार ही लाई है. ये पहुत सारी पुत्र चाहिए. परदु महाराणी तिरुमलम्मा, अनार से संतानों का क्या संबंद है? है, बहुत जहरा संबंद है. जैसे पंडित रामा किष्णा ने बरगत के नीचे अनानास रखा था, तो उने एक पुत्र की प्राप्ति हुई. अनार में तो कितनी सारी दाने होते हैं. सोचिए, हमें कितनी सारी पुत्रों की प्राप्ति होगी. है न, महाराज? परन्तो महारानी तिरुमलंबा, आपको इतने सारी संतानों की क्या आवश्यक्ता है? इसके दो लाब हैं. एक तो हमारा नाम इतिहास पे सोर नक्षरों में अनकित हो जाएगा. और दूसरा लाब ये. क्यों हम इतना स्वादिस्ट वेंजर बनाते हैं? उसे चकने के लिए भी तो हमें बहुत सारी पुत्रों की आवश्यक्ता होगी. होगी, अवश्य होगी. महारानी जिन्ना दिवी, आप चिंतित पिल्कुल ना हो. हमने आपके लिए भी सीता फल मंगवाया है. आप उसे महारा से कहकर ना पर्गर के प्रिश के नीचे रखवा दीजीगा. आपको भी बहुत सारे फुत्रों की प्राप्ती होगी. सीता फल क्यों? हम भी अनार ही रखवा देते हैं. ने, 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 फिर तो गहन समस्या हो जाएगी ना. कैसी समस्या? आपके हमारे पुत्र अलग-अलग दिखने चाहिए. फिर पता किसे चलेगा आपका पुत्र कौन सा है और हमारा पुत्र कौन सा है? धन्यवार महरानी तिर मुलंबा. आपको हमारी कितने ही चिंता रहती हैं. सच मुझी, आप बहुत बुद्धी मती हैं. हमारी मा भी यही कहती है कि हमारा हिटे बहुत विशाल है. हम सबकी विशे में सोचते हैं. अब बुद्ध, सत्य कहती है आपकी मा. महराज, माता से याद आया, आपको तो अनार बरगत के ब्रिश के नीचे रुख रहा है ना? माता से अनार कैसे स्मरन हुआ? महराज, जब आप अनार को वर्गत के ब्रिश के नीचे रुखेंगे, तभी तो माता बनेंगे ना? महराज, क्या आपको भी ऐसे ही प्रतित होता है, कि अनार बरगत के ब्रिश के नीचे रखने से, पंडित रामा कृष्ण को पुत्र की प्राप्ति हुई है? महराने चिन्ना देवी, ऐसा भी कभी होता है, असंभव है, तो फिर आपने उस बालक के लालन बालन का दायत्व, पंडित रामा कृष्ण को क्यों असौप्ति है? आनन्द प्राप्ति के लिए, जब भी पंडित रामा कृष्ण किसी विचित्र समस्या में फंस्ता है, तो ह हमारा गुंटर, जब ने का में हमारा पुटर, तो है हमारा पुटर अपका पुटर ये अपका की रही है, अब को तो है ये तो ब्रगत के ब्रिक से ऊठण हूए हमारे पुटर चोट उचा रहे है नहीं नहीं गुरु माता ये बाबा गंगु गहन के आशरवाद से बर्गत के पेड के नीचे से अनानास से उत्पन हुए चोटु रामा है नहीं नहीं पपीता अनानास देखे ना ये पपीते की तरह गोल है नहीं अनानास की तरह लंबा है परन्तु ये कैसे संभव है हमने स्वैम अपने स्वामी को उस बर्गत के ब्रिक्ष के नीचे पपीता रखने के लिए भेजा था परन्तु गुरु माता गुरुवर ने आज तर कोई भी कारे ठीक से किया है आप हमारे स्वामी के लिए कुछ भी ना कहें और वैसे भी आपके चल्लें नीया है हाँ पुट्र क्यू नहीं चल्यystem अब ही आवाज पर आपको जले भी उपलब्थ कराएंगे जलि वुटाचारी शोटू रामा अले तोल दीती होते उत्या आस्ट में कस्तोल है यह कस्त के नहीं यह तो प्रसंदता के आशु है आप सब का प्यार देखकर मेरी आखे बर आई मैं तो अनानास से उत्पर्ण हुआ हूँ अते मेरी वास्तमिक मा शार्दा देवी है आपका पपी दा तो बाबा गंगु गहन खा गए अगर आपका पूत्र होगा भी तो उनके उधर में होगा परंथvideo आपप तनिक भी चिनतितना हो माते मैं आपशे पूत्र की तरह ही प्यार करूँगा अप सत्त कहरें है है हाँ परंथि उमारी जलेभी आप तनिक भी चिनतितना है हो पूत्र हम आपके लिए जलेभी बनवाकर भी जवाते है है हां? चिंता मत करूँ पुत्र, जो हमारा और केवल हमारा ही है. मैं अभी तुरे ने जल्य भी बना के लाती हूं, हां? अम्मा अभी लाते हैं. पीता स्री, भवन तो आपने अतिंद भवन निर्मान किया है. कुछ दन अपने संग्रहित भीर किया है या समस्त भवन निर्मान में समाप्त कर दिया? अम्मा, एक शड़. देख छोटे, पहली बात तो यह कि मैं तेरा पिताश्री नहीं हूं. और दूसरी बात, तुझे इन सब से क्या लेना देना है? आपका उत्तराधिकारी होने के कारण, आपके पस्ताथ सब कुछ हमेही तो संभालना है. आता है, हमें पुरी जानकारी होनी चाहिए, ना? एको तो, अम्मा, अभी मेरे घर में घुचा भी नहीं और मेरे उपर जाने की बात कर दा है? पिता-ई-ग एकन्याधिन मेरे आपके जाना है. इच्छोड़ गी कि इतनी कृपा है ना, अम्मा, कि हमको इतनी प्याली प्याली दादीयम्मा धिये, इतने प्याले प्याले काका धिये, और दो-दो-माता है धी, और ... और सबसे अधिक प्रेम करने वाले पिता सरी भी दिये तब बाबा दंदू बहनती तिलिपाए ए बंदू अच्छा हुआ रामा मैं तेरे सर पर हूँ अन्या था ये तो मुझे पर भी अपना अधिकार जमा लेता मुझे इसके लक्षन ठीक प्रतीप नहीं हो रहा है तू ठीक कह़ा है बंदू शीकर ही उस बाबा गंगु घैन को डूढना होगा अब वो ही मुझे इस भवर से निकाल सकते है अब बंदू